बट विद आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ समाजशास्त्र के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सर हैं, वो सभी जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप इसे बिल्कुल एंड तक देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, समाजशास्त्र विषय के प्रति हमारी धारणाएँ क्या हैं? चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। छात्र के रूप में हम सभी को समाज के बारे में पहले से कुछ ना कुछ ज्ञात होता है, बल्कि हम लोग एक समाज में ही निवास करते हैं तो समाज के बारे में हमें पहले से कुछ ना कुछ पता होता है, जबकि अन्य विषयों का ज्ञान हमें सिखाए जाने पर ही प्राप्त होता है। पहले से प्राप्त किया गया ज्ञान समाज शास्त्र के लिए सहायक एवं बाधक दोनों रहे हैं। मतलब कि देखिए, जो समाजशास्त्र का ज्ञान होता है वो हमें पहले से ही थोड़ा बहुत प्राप्त होता है, लेकिन जो अन्य विषय होते हैं जैसे साइंस हो गया, हिंदी, इंग्लिश, इस टाइप के जो सब्जेक्ट होते हैं उनका ज्ञान हमें जब सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है, तभी हमें प्राप्त होता है। तो और जो समाजशास्त्र होता है ये हमें पहले से ही पता होता है इसके बारे में कुछ ना कुछ। तो ये जो समाजशास्त्र के जो पूर्व कल्पित जो भी विचार वगैरह होते हैं ये इसके लिए सहायक भी हैं और बाधक भी हैं। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आ जाता है हमारा, समाजशास्त्र के प्रारंभिक चरण में भूलने की प्रक्रिया क्यों शामिल है? तो इसका आंसर हो जाएगा, समाजशास्त्र के प्रारंभिक चरण में मुख्यतः भूलने की प्रक्रियाएं शामिल हैं क्योंकि यह पहले से प्राप्त हमारा सहज ज्ञान बोध एक विशिष्ट दृष्टिकोण से जुड़ा होता है। तो मतलब क्या बताया जा रहा है कि समाजशास्त्र के प्रारंभिक चरण में भूलने की प्रक्रिया इसलिए शामिल है ताकि जो हम लोग पहले से समाज के बारे में बातें जानते हैं जो कि गलत हैं या फिर जो सही हैं, तो उनको भुला कर आगे बढ़ा जा सके और अपने दृष्टिकोण को बदला जा सके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, समाजशास्त्र हमें क्या शिक्षा प्रदान करता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, समाजशास्त्र हमें यह शिक्षा प्रदान करता है कि हमें विश्व को केवल स्वयं की बल्कि दूसरों की दृष्टि से भी कैसे देखना चाहिए तथा मानव समाज के संदर्भ में निष्पक्ष वैज्ञानिक सत्य की ओर बढ़ना चाहिए। समाजशास्त्र हमें क्या दिखाता है कि मतलब कि समाज को देखने का, विश्व को देखने का, अपने संसार को देखने का नज़रिया बताता है कि हमें अपने अपने हिसाब से भी कैसे देखना चाहिए और दूसरों की दृष्टि से भी कैसे देखना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, निष्पक्ष वैज्ञानिक सत्यता क्या है? तो मानव समाज के संदर्भ में निष्पक्ष वैज्ञानिक सत्यता की ओर बढ़ने का तात्पर्य है कि हमें यह स्वीकार करना होगा कि सत्य एक नहीं अनेक है, प्रत्येक सत्य अपने आप में अपूर्ण होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समाजशास्त्र की स्वाभाविक मुद्रा तुलनात्मक क्यों होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा, समाजशास्त्र की स्वाभाविक मुद्रा तुलनात्मक होती है क्योंकि समाजशास्त्र हमें पूर्वाग्रह से मुक्त करने का दावा नहीं करता है, परंतु हमें पूर्वाग्रह को पहचानने की क्षमता विकसित करने का दावा करता है। पूर्वाग्रह क्या होता है, किसी के बारे में हमारे मतलब कि उससे बिना मिले ही अपने बारे उसके बारे में कुछ भी अपने मन से सोच लेते हैं तो इसे पूर्वाग्रह कहलाता है, मतलब कि उसके बारे में पूर्वकल्पित विचार पूर्वाग्रह कहलाता है। तो समाजशास्त्र होता है तो हमें उससे पूरी तरीके से मुक्ति नहीं दे पाता है क्योंकि मतलब कि हम लोग हमेशा किसी के बारे में कुछ भी सोच लेते हैं, लेकिन उसको सही या गलत करने की हमें क्षमता देता है, उसमें तुलना करने के लिए हमें प्रेरित करता है। तो ये जो तुलनात्मक होता है, इसीलिए ये जो समाजशास्त्र होता है। उसके बाद आ जाता है आत्मवाचन क्या है?
समाजशास्त्र यह दिखाता है कि आपको किस तरह देखना है तथा अपने आप को कैसे देखना है, इसे स्वाच या आत्मवाचन कहते हैं। साथ ही आत्मवाचन आलोचनात्मक होना चाहिए। आत्मवाचन क्या होता है, इसी से आप समझ सकते हैं आत्मवाचक। तो आत्म मतलब कि अपने आप को वाचक मतलब कि देखना। तो फिर जो आत्मवाचक होता है वो अपने आप को आप कैसे देखते हैं, क्या करते हैं, इसी को ही स्वाच्य या फिर आत्मवाचक कहते हैं। और जो आत्मवाचक होना चाहिए वो आलोचनात्मक होना चाहिए, मतलब कि अपनी गलतियों को ढूंढना चाहिए ताकि उनसे हम आगे को सीख सकें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग से आप क्या समझते हैं? तो वर्ग अर्जित परिस्थितियों पर आधारित होता है, इसका मुख्य आधार आर्थिक होता है। व्यक्ति अपनी योग्यता, शिक्षा एवं ज्ञान द्वारा अपने वर्ग की स्थिति को ऊँचा कर सकते हैं। तो वर्ग क्या होता है, ये एक अर्जित परिस्थिति होता है और इसमें व्यक्ति अपनी योग्यता, शिक्षा के आधार पर अपने वर्ग को ऊँचा या नीचा कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, जनसांख्यिकी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो जनसांख्यिकी जनसंख्या का सुव्यवस्थित अध्ययन है। जनसांख्यिकी से ही तात्पर्य जन जन मतलब कि जनसंख्या और सांख्यिकी मतलब कि जनसंख्या के विश्लेषण की गिनती करना। तो जनसांख्यिकी का अर्थ क्या होता है कि जनसंख्या का सुनिश्चित अध्ययन करना, जिसमें किसी देश की जनसंख्या, क्षेत्र, समुदाय का अध्ययन किया जाता है तथा जनसंख्या से संबंधित अनेक प्रक्रियाएँ जैसे जन्म, मृत्यु तथा प्रवासन के रूप में स्त्री पुरुष लिंगानुपात एवं जनसंख्या घनत्व आदि का सम्मिलित किया जाता है। मतलब जो जितने भी जनसंख्या संबंधी चीज़ें होती हैं, जन्म, मृत्यु, प्रवासन, लिंगानुपात, जनसंख्या घनत्व, तो ये सारा कुछ इसके अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, आकारिक तथा सामाजिक जनसांख्यिकी क्या है? तो आकारिक जनसांख्यिकी जनसंख्या का एक सांख्यिकी एवं परिणा तथा परिणात्मक विश्लेषण है, जिसमें जन्म, मृत्यु, प्रवासन, जनसंख्या के आंकड़े का मात्रात्मक अध्ययन किया जाता है। तो आकारिक जनसांख्यिकी क्या होता है, जिसमें मृत्यु, जन्म और प्रवासन आदि का जो मात्रात्मक अध्ययन किया जाता है तथा सामाजिक जनसांख्यिकी में जनसंख्या के सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक पक्षों का अध्ययन किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, माल्थस का जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत क्या है? तो जो माल्थस के अनुसार जनसंख्या में वृद्धि अनियंत्रित रूप से होती है, लेकिन मनुष्य के भरण पोषण के साधन सीमित होते हैं। जहाँ जनसंख्या का विस्तार ज्यामितीय रूप से होता है, वहीं कृषि उत्पादन वृद्धि गणितीय या समांतर रूप से होती है। तो माल्थस ने क्या बताया था कि जो जनसंख्या होती है वो अनियंत्रित रूप से बढ़ती है, लेकिन जो मनुष्य के भरण पोषण के साधन है, मतलब कि जैसे कृषि उत्पादन है, खाद्यान्न उत्पादन है, ये सीमित रूप से ही हो रहा है। तो इससे की वजह से जो जनसंख्या है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है, जिससे मनुष्य को बहुत ज़्यादा कठिनाई हो सकती है आगे चल के। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, प्राकृतिक निरोध क्या है? तो माल्थस के जनसंख्या नियंत्रण के दो उपाय दिए हैं, प्राकृतिक निरोध तथा कृत्रिम निरोध। तो प्राकृतिक निरोध के अंतर्गत क्या बताया माल्थस ने? उनका अभिप्राय था कि प्राकृतिक आपदाओं के कारण लोगों की मृत्यु होने से, जिसके कारण जनसंख्या की प्राकृतिक रूप से नियंत्रित होती है, तो जैसे कि भूकंप, सुनामी आदि। मतलब कि प्राकृतिक और कृत्रिम निरोध दो उपाय बताए हैं माल्थस ने जनसंख्या नियंत्रण के। तो जो प्राकृतिक निरोध होता है उसमें जो प्रकृति के द्वारा आपदाएँ वगैरह आती हैं, जिससे कि मनुष्य की हानि हो जाती है, जन हानि होती है, मृत्यु हो जाती है, तो उससे जितनी भी जनसंख्या नियंत्रित होती है वो प्राकृतिक निरोध के अंतर्गत आती है। और कृत्रिम निरोध क्या होता है? कृत्रिम निरोध वो होता है जो मानव स्वयं करता है, जैसे कि गर्भपात कराना, देह से विवाह कराना, इस टाइप की चीज़ें। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन हमारा, जनसांख्यिकी संक्रमण का सिद्धांत बताइए। जनसंख्या वृद्धि आर्थिक विकास के समग्र स्तरों से जुड़ी होती है एवं प्रत्येक समाज विकास से संबंधित जनसंख्या वृद्धि के एक निश्चित रूप का अनुसरण करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जनसंख्या विस्फोट से आप क्या समझते हैं? तो ऐसी अवस्था में जब पुरानी पीढ़ी की प्रतिस्थापित करने वालों की संख्या अधिक हो जाती है और इससे पराश्रित जनसंख्या की तुलना में कार्यशील जनसंख्या अधिक होती है तो इससे जनसंख्या विस्फोट हो जाता है। जनसंख्या विस्फोट का सीधा मतलब यही है कि जब जनसंख्या अधिक होने के कारण बहुत ज़्यादा मतलब की जनसंख्या हो जाती है, मृत्यु दर बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, लेकिन जन्म दर उच्च होती है, तो ऐसी स्थिति में जनसंख्या विस्फोट होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, जनसांख्यिकी लाभांश क्या है? तो किसी देश की कार्यशील जनसंख्या का पराश्रित अनुपात कार्य अकार्यशील जनसंख्या से अधिक हो तो उसे जनसांख्यिकी लाभांश कहते हैं। मतलब कि पराश्रित मतलब कि ऐसी जनसंख्या मतलब कि कार्यशील जो कार्य करती है जनसंख्या, उससे अधिक बेरोजगार जनसंख्या का अगर जो वो ज़्यादा होता है तो उसे जनसांख्यिकी लाभांश कहते हैं। तो क्या होता है, जनसांख्यिकी लाभांश जनसंख्या में काम न करने वाले पराश्रित लोगों की तुलना में कार्यशील लोगों के अनुपात में वृद्धि के परिणाम स्वरूप होता है। तो I hope आपको ये समझ में आ गए होंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ से लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता है मैं नेक्स्ट वीडियो में।